नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी नीज में आपका स्वागत है आज है 25 जून दिन रविवार खबरों के उर बढ़ने से पहरे एक नजर सुर्ख्यों पर बिहार के इस एनेम को मिला राश्रपती के हाथों किताब वन विभाग ने बंद कर दी जंगल सफारी की सुवधा राची के हर स्कूल का सपताह में दो बार होगा निरिक्षन वन्दे भारत पटना राची ट्रेन का सेडियूल जारी सर्फराज खान को नजर अंदास करने पर सुनल कावसकर और आकाश शोपरा का बयान अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 परी खबरों के ओर वस्तार से NHAI में निकली डिप्टी मैनिजर के पद पर वैकेंसी National Highway Authority of India के ओर से डिप्टी मैनिजर के कुल 50 पदों के लिए रिकूट्में नोटिफिकेशन चारी किया गया है इसके लिए अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करे तुम्हे द्वार को किसी मानिता प्राप्त विश्विद्याले संस्थान से सिविल इंजिनरिंग में डिग्री होना अनिवारे है एक्चोक और योग्यमिद्वार आविदन करने के लिए आधिकारिक वेबसाइट nhai.gov.in पर जाकर ओल्लाइन तरीके से आविदन कर सकते हैं बतादे के आविदन करने की अंदिम तारीक 30 जून 2023 तकनर धारित की गई है बिहार के इस एनम को मिला राश्रपती के हाथों किताब देश की रासधाने दिल्ली में आयुजित सम्मान समारों में राश्ट्रपती द्रौपदी मुर्मुर के द्वारा बिहार के सेखपूरा जिले के अत्रिक प्रात्मिक स्वास्ते केंद्र में पदस्थापित एनम गायतरी कुमारी को राश्ट्री फ्लोरेंस नाइटेंगल पुरुसकार से सम्मानित किया गया है। जला प्रिशासन की अनुसंसा पर रहने सम्मानित किया गया। आपकी जानकारी के लिए बता दे कि गायतरी कुमारी का चैन स्वास्त विभाग के अंतरगत नर्स की सेवा के लिए वर्स 2008 में हुआ था। अधिनायक वाद का विरोध और लोकतांत्रिक समाजवाद का समर्थन है। और विल ने साहितिक आलोशना, कविता, कथा और विवादासपद पत्रकारिता का नर्मान किया। उन्हें रूपक उपन्यास एनिमल फार्म और डास्टोपियन उपन्यास 1984 के लिए जाना जाता है। 1920 के दशक के अंत से 1930 के दशक के शिरवाद तक एक लेखा के रूप में उनकी सफलता बरती गई। और उनकी पहली किताबे प्रकासित हुई द्वितिय विश्वयुद के दोरान उन्होंने एक पत्रकार के रूप में और 1941 से 1943 के बीच BBC के लिए काम किया, 1945 में एनिमल फार्म के प्रकाशन ने उनके जीवनकाल में ही प्रसिद्धी दिला दी। बिहार में ये 10 ट्रेन 28 जून तक रद बिहार के मुझपरपुर सुगौली रेलखन के सिमरा स्टेशन पर दोरी करन काड़ी के कारण आज यानि के 25 जून से 28 जून तक बिहार के 10 पैसेंजर ट्रेनों को रद कर दिया गया है बतारी के जिन 10 पैसेंजर ट्रेनों को रद किया गया है उनमें गारी संख्या 15287 मुझपरपुर रक्सॉल स्पेशल और मुझपरपुर नरकटिया गंच के बीच चलने वाली 15215 और 15216 एक्स्प्रेस के नाम शामिल है वन विभाग ने बंद कर दी जंगल सफारी की सुधा अगर आप भी अभी जंगल सफारी गुमने का प्लान बना रहे हैं तो आपके लिए बुरी खबर है बता दे कि वन विभाग के द्वारा भारत नेपाल सीमा पर सिप्त वालमी की नगर के टाईगर रजर्व छेतर में जंगल सफारी की सुधा परटको के लिए बंद कर दी गया है लेकि परटक मॉनसून के सीजन में जंगल सफारी का लुटव नहीं उठा सकता हैंगे आपकी जानकारी के लिए बता दे कि प्रतीक वर्ष मौनसून सीजन के दौरान टाइगर रजर्व के दौरा जंगल सफारी के सुधा परटकों के लिए बंद कर दी जाती है लेकिन इस फर्ष मौनसून के लेट आगमन की वज़ा से अब तक परटको को जंगल सफारी की सुवधा मिल रही थी लेकिन अब होड़ा ही बारिश को देखते वे इस सुवधा को बंद करने का नर्ने लिया गया है अब एक बार फिर से जंगल सफारी के सुवधा ऑक्टूबर में शिरू होगी और अगर बारिश का सीजन लंबा चाता है तो नवंबर के पहले सब्ता हमें से खोल दिया जाता है बिहार में चार महीने में एक करोड से अधिक सैलानीों का हुआ आगमन बिहार के मुखे मंतरे नतीश कुमार के द्वारा अपने ट्वीटर पर एक पोस्ट शेयर की गई है जिसके तहत यह जानकारी निकल कर सामने आई है कि बिहार में पिछले चार महीने में एक करोड से अधिक सैलानीों में एक लाग छेयासी हजार विदेशी सैलानी भी सामिल हैं बतादे कि सेयर के गई पोस्ट के अनुसार जन्वरी महीने में कुल 19,666,69 सैलानी फरवरी महीने में 7,6,491 सैलानी मार्च महीने में 32,6,227 सैलानी और अप्रैल महीने में कुल 22,62,841 सैलानीों को बिहार में आगमन हुआ है बतादे कि सेयर के गई पोस्ट में लिखा गया है कि परेटन के छेत्र में बिहार की लंबी उडान सूशासन सरकार की नीदी ला रही रंग वहें इस पोस्ट को शेयर करते वे सीयम नितीश ने लिखा है कि परेटन छेत्र में बिहार को नंबर वन या हमारी प्रात्मिक्ता सलानियों के आने से स्थानी युवाओं को बड़े पैमाने पर मिल रहा है रोजगार राजी के हर स्कूल का सप्ताह में दो बार होगा नरिक्षन बिहार सरकार के सक्षा विवाग के अपर मुख्य सचीव के के पार्थक के द्वारा राजी के सभी जिलादिकारियों को पत्र लिख नर्देश देते वे कहा गया है कि अब राजी के सभी स्कूलों का सप्ताह में कम से कम दो बार नरिक्षन करना स्ठुशित कराए और नरिक्षन के रिपोर्ट शाम को प्रखंड सक्षा पताधिकारी को सौप देंगे आपकी जानकारी के लिए बता दे कि अपर मुखे सचेफ के के पार्था की ओर से दिया गया यह नर्देश एक से 31 जुलाई तक है उन्होंने सभी स्कूलों के निरिक्षन के लिए मासे क्रोस्टर बनानी का भी नर्देश दिया है बता दे कि इस निरिक्षन के लिए SDO, BDO, CO, CDPO आदी को भी रखा जा सकता है बगहा पुलिस ने की बड़ी कारवाई जब्त किये सराव और 30 बाइक विहार में सराव बंदी है, इसे तो हम सभी वाकिफ है लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन सराव दसकरी से जड़े मामले सामनी आते रहते हैं बता दे कि ताजा मामला बगह का है जहां बगह S.P. किरन कुमार जाधव को मिलिक गुप्त सूचना के आधार पर विशेश अभियान के तहट की गई चापे मारी में 30 से अधिक बाई के साथ 60 लीटर देशी सराव को जब्त किया गया है हाला कि जरान पुलिस की टीम को देखते वे ही सराव कारोबारी और घर छोड़ कर भाग गया आपके जानकारी के लिए बता दे कि पुलिस की टीम के दोरा की गई अच्छा पेमारी करीब 4 घंटे तक चली इस कारवाई को लेकर बगह हैसपी के दोरा जानकारी देते वे बताया गया कि आ कारवाई रामनगर थाना छेतर के मधुबनी गाउं में की गई है जिसमें जब्त किये गए तीस से अधिक बाई को रामनगर थाना ले जाया गया है ऐसे में जिस बाई का पेपर होगा उसे छोड़ दिया जाएगा और जो बाई चोड़ी की होगी उस पर कानूनी कारवाई की जाएगी वंदे भारत पटनाराची ट्रेन का सेड्यूल जारी बिहार वासियों को बहुत जल्दी पटनाराची वंदे भारत ट्रेन की सौगात मिलने वाली है बतादी के 27 जून को देश के प्रधान मंतरी नरंदर मोदी के दोरा ओनलाइन तरीके से इस ट्रेन का उधगाटन कर दिय जाएगा वहीं अब इस ट्रेन को लेकर सेड्यूल जारी कर दिया गया है जिसके तहट यह ट्रेन बिहार के राजजानी पटना से सुबह साथ बचे खुलेगी और दो पहट एक बजे राची पहुँच जाएगी वहीं यह ट्रेन सबता हमें केवल मंगलवार को ही नहीं चल जो राची से साम 4-15 बजे खुलेगी और राच 10-5 बजे पटना पहुँच जाएगी मालुभों के ट्रेन को राची से पटना की दूरी तैक करने में 5 घंटा 50 मिनट का समय लगेगा इसको लेकर रेल मंतराली के ओर से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है बिहार के परेटर में आज हम बात करेंगे भीमबांध वन्यजीब अभ्यारने के बारे में जिन में से सबसे अच्छे भीमबां सीता कुंड और रिशिक कुंड है सभी गर्म जडने पूरे वर्ष लगभग समान तापमान बनाए रखते हैं उनमें से भीमबां उनमें से भीमबां स्प्रिंस में सबसे गर्म तापमान और डिस्चार्ज है और भूता पी है उर्जा चमता की खोज के लिए सबसे अच्छा स्छेतर है महाभारत के नुसार पांड़ों में से एक भीम ने यहाँ एक बांध का नर्मान किया था और इसलिए इसे भीम बांध कहा जाता है बिहार के राजधानी से उत्तर बिहार आना जाना होगा असान राश्ट्रे राजमार प्राधिकरन के द्वारा बीते 10 सालों से जमीन अधिगरहन पूरा ना होने की वज़ा से अटकी मुझपरपुर हाज़िपूर फोरलिन सरक का का काम पूरा किया जा सके इसके लिए जिला भू अरजन कारयाले को 19.57 करोर रुपे आवंटित किये गए हैं जिससे मुझपरपुर के कुर्णी अंचल के 29 मोजे से जमीन अधिगरहत किया जाएगा बता दे कि अगर इस फोरलिन का नर्मान हो जाता है तो बिहार की राज़ानी पटना से उत्तर बिहार आना जाना लोगों के लिए काफी आसान हो जाएगा और हाचिपुर और पट्टा से आने वाली गारियां मुझपरपुर शहर में बिना प्रवेश के वे मुतिहारी, बेतिया, दर्भंगा और सीता मरी के ओर जा सकेगी आपके जानकारी के लिए बता दे कि अब तक इस परियोजना को पूरा करने की चार डेडलाइन फेल हो चुकी है मालम हो कि इस हाईवे के अनुमानित लागत करीब 671 करोर रुपे है गर्मी से सम्मलत बिमारी को रोकने के लिए अपना ये उपाई एक طرف जहां राजे में मौनसून का अगमन हो चुका है तो वहीं दूसरी और अब भी राजे के के हिस्सों में लोगों को गर्मी का सामना करना पर रहा है इसके साथ ही गर्मी में कई बिमारियां भी होती है अगर आप गर्मियों में होने वाली बिमारियों सब खुद को बचाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको कुछ उपाई करने होंगे बता दे कि बिहार सरकार के आपदा प्रबंधन विवाग के ओर से गर्मी से संबन्ध होने वाले बिमारियों से खुद को बचाने के लिए पोस्ट के जरीए कुछ उपाई बताए गया है जिसमें यहां बताया गया है कि गर्मी के मौसम में खुद को ठंडा रखे हाईडरेट रखे और सुचित रखे खुद को ठंडा रखने के लिए हलक धीले ढाले कपड़े पहने घर से बाहर ना लिकले और हलका तधा पॉस्टिक खाना खाए वहें खुद को हाईडरेट रखने के लिए अधिक मातरा में तरल पदार्थ पीए और इसका घोल पीए और बहुत अधिक सक्करवाले पदार्थ से दूर रहे इस सब के अलावा खुद को सुचित रखने के लिए आपदा प्रबंधन विभाग दोरा जारी अलट पर ध्यान दे और साथी गर्मियों से होने वाले बेमारियों के लक्षन और उनके इलाज के बाड़े में जानकारी रखे प्रदेश में 550 से अधिक बड़े तालाव सुखे बिहार में गर्मी से जलिश्टों का बुड़ा हाल है बतादी के सूबे के लगबग 60 फीजदी तालाव ऐसे हैं जो सूख चुके हैं मालमों के सूखने वाले ये साले तालाव पांच एकर से अधिक बड़े हैं वहीं से छोटे तालाव किसिती और भी दैनिया हैं आपके जानकारी के लिए बता दे किस सूबे के 954 प्रमुख बड़े तालावों में 550 से अधिक में पानी नहीं है जबकि अन्यकिसिती और भी तेजी से बिगड़ रही है हालाक इन तालावों में से 150 तालाव ऐसे हैं जिनके सिती वर्तमान में अच्छी है यहां 10 से 12 फीट तक पानी है विशिचुग्यों के अनुसार इस तरह किसिती का कारण भू गर्व जलस्तर का नीचे जाना है वहीं पिछले वर्षों में इनकी NH-327E पर मेची नदी पर लगबग तयार हो चुके पुल के बीच का हिस्सा नीचे की ओड जुग गया वहीं अब इस पर बिहार के उपमुख्य मंत्रे तेश्री आदव के द्वारा ट्वीट कर सफाइद दी गई है उन्होंने ट्वीट कर कहा है कि है कि अकिंद सरकार अध देने का सरवाधिकार NHAI का है पता दे कि मिल जानकारी के नुसार इस पुल का रिर्माज G.R.Info के द्वारा किया जा रहा था 13 PG कोर्स में सीधे दाखेले के लिए इगनू की नई पहल इंदरा गांधी नेशनल ओपन उनिवर्सिटी के द्वारा एक नई पहल की शिरुवात की गई है जिसके तहट वैसे छातर जो पहले इगनू से डिप्लोमा कोर्स कर चुके हैं वह अब उसे विशय के साथ PG भी कर स कोर्स चला रहे हैं वह Master of Arts in Distance Education, MSC, Food Safety and Quality Management, Master of Arts in Sustainability Science, Master of Arts in Migration, Diaspora, Master of Arts in Development Studies, Master of Arts in Corporate Social Responsibility, Master of Arts in Mass Communication, Master of Science in Information Security, Master of Science in Food Safety and Quality Management, Master of Arts in Gender and Development Studies, और Postgraduate Diploma in Industry Safety Management विशयस सामिल है आपके जानकारी के लिए बता दी कि वर्तमान में राजिमें Lateral Intery के वबस्था केवल इगनू में उपलब्ध है प्रदेश के उतरी और दक्षिन पश्म भागों में वजरपात के साथ में गर्जन की संभावना प्रदेश के कई जिलों में बारिस की संभावना है तो कई जिलों में तेज धूब जैसे हालात हैं इदर मौस्म वखाग के तरह से जारी अपडेट के नुसार यह बताया जा रहा है कि दक्षिन पश्रम मौनसून की उत्री सीमा बक्सर से होकर गुजर रही है साथ ही यह भी बताया जा रहा है कि आने वाले एक से दो दिनों में प्रदेश के अलग-अलग हिस्सों में भी बारिश होने की संभावना है मौसर मिवा की तरह से जारी अपडेट के नुसार यह बताया जा रहा है कि 28 जून तक प्रदेश में बारिश होनी की पूरी संभावना है वहीं 25 जून को लेकर जारी अपडेट में यह बताया गया है कि प्रदेश के उत्री और दक्षनी पश्रम के भागों में एक या दोस्थानों पर वजरपात के साथ में गरजन होनी की संभावना जताई गई है सियर नितीश की मूरीद हुई महबूबा मुफ्ती बीजेपी पर जमकर साधा निशाना जमो कश्मीर की पुर्व मुख्यमंतरी महबूबा मुफ्ती विपक्षी एकता की बैठक में शामिल होने के लिए बिहार के राजधानी पटना पहुची थी वही इस दोरान बीते दिन उन्होंने प्रेस कॉन्फरेंस आयुजित कर बीजेपी पर जमकर निशाना साधा उन्होंने कहा कि जब नरिंद्र मोदी भारत में रहते हैं तो हिंदू मुसलिम करते हैं और जब भारत से बाहर जाते हैं तो लोगतंत्र की बात करते हैं आखिर यह कैसा लोगतंत्र है इसके साथ उन्होंने विपक्ची एकता की बैठा को लेकर कहा कि यह इतना आसान नहीं था उन्होंने सिया नितीश की तारीफ करते वे कहा कि नितीश कुमार जी ने काफी कोशिश की और अब उनकी यह कोशिश रंग लाई है नितीश कुमार जी ने अच्छा काम किया है इनकी तारीफ होनी चाहिए इसके साथ ही अर्विन के जिवाल को लेकर उन्होंने कहा कि हमें उनसे शिकायत थी कि उन्होंने 370 हटानी पर बीजेपी का समर्थन किया था हमने यह बाते कल कही थी लेकिन अब सब कुछ सही है हमारी कोई नाराजगी नहीं है रही बात कॉंग्रिस की तो वो समय आने पर नर्ने ले लेंगे AI MIM ने विपक्षी एकता को बताया अच्छी पहल लेकिन नजर अंदाज हुई कुछ चीज़े बिपक्षी दलो की बैठक को लेकर AI MIM विधायक अक्तुरूल इमान के द्वारा अपना बयान दिया गया है उन्होंने कहा कि बीजेपी को खटाने के लिए यह एक अच्छी पहल है लेकिन हैरत इस बात की है कि बिहार ने इसकी मेजबानी की और बिहार से एक भी मुस्लिम नेता या मंतरी को इस स्टीज में जगा नहीं दी गई यह लोग कहेंगी कि कस्मी से फारुक अब्दुल्ला और महबुबा मुफ्ती आई थी लेकिन यह बीजेपी के चहरे हैं हमें इन लोगों से कोई लेना देना नहीं है यह बात साबित है कि बूरे देश के मुसलिम के मसले पर कश्मीर के मुसल्मानों ने कभी मुह नहीं खोला कश्मीर के मुसल्मानों को हम देश का मुसल्मान मानते हैं उन्होंने कहा कि कश्मीर के मुस्लिम निताओं के द्वारा कभी देश के मसले पर अपनी जवान नहीं खोली गए इस पैठक में मुस्लिम सिको और इसाईयों के तमाम अखलियत को नजर अंदाज किया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दे कि जब जीतनाम मांची अमिस साथ से मिलने गए थे तो उस दोराँ जीतनाम मांची नहीं कमडे में चाने से पहले अपने चपर बाहर खोल दिये थे। इस पर तेश-प्रताप यादव के दवारा ग्री मंतरी अमिस साथ से सवाल पूछा गय कि जब उन्होंने जीतर नाम मांची को अपने कमरे में बुलवाया तो चपल क्यों खुलवा दिया जबकि वो खुच चपल पहने रहे हैं इस बात का जवाब दे सरफराज खान को नजर अंदास करने पर सुनिल गावसकर और आकाश शोपरा का बयान वेस्ट इनलीज दोरे के लिए सरफराज खान का चयनना होने पर भारत के पुर्व बल्लेबाज सुनिल गावसकर और भारत के पुर्व सलामी बल्लेबाज आकाश शोपरा के दोरा जमकर हमला बोला गया है एक तरफ जहां सुनिल गावसकर का कहना है कि सरफराज खान पिछले 3 साल से 100 की और सा से रन बना रहे हैं उनको टीम में शामिल होने के लिए और क्या करना पड़े का वाप प्लेंग 11 में नहीं होते लेकिन उनको टीम में चुना जाना चाहिए था उनको बताना चाहिए कि आपके खेल और प्रदर्शन की पहचान हो रही है नहीं तो रंची खेला बंद करो कह दीजे इसका कोई मतलब नहीं है आप सर्फ IPL खेलिए और सोचे कि आप लाल गेंद की क्रिकेट के लिए भी तयार है चार उपनर की क्या ज़रूरत है वहीं दूसरी और आकाश शुप्रा के दोरा कहा गया कि सर्फराज को क्या करना होगा आप इसलिए तीन साल में उनके नमबर देखिए उनका प्रदर्शन कमाल काड़ा है उन्होंने हर जगा रन बनाए है इसके बावजूद उनको सलेक्शन नहीं हुआ है इस से आप क्या मैसेज देना चाहते हैं या लाग टकी का सवाल है अगर कोई और कारन है जो आपको पता है और हमें नहीं पता तो उसको खुल कर पबलिक के सामने बताईए जो है कह दीजे कि आपको सर्फरास के खेल में आपको यह चीज अच्छी नहीं लगती है और इस वज़ा से आप उनको मौकान नहीं दे रहे हैं हाला कि हमको ऐसा कुछ नहीं पता है मुझे नहीं पता कि किसी ने सर्फरास को कुछ बताया है तो अगर आप फर्स्ट क्लास क रन की कदर नहीं करेंगे तो यह मुँ में खटा सुआच छोड़ जाएगा भारत के तिहास में आज की तारीक है कहीं कार्णों से दर्च मुगल सासक बाबर 529 में बंगाल पर विजय प्राप्त कर अपनी राजधानी आगरा लोटा बाबा सुहन सिंग के अध्यकस्ता में गदर पार्टी का गठन 1913 में हुआ भारती क्रिकेट टीम ने 1932 में ब्रिटिन के लॉट्स मैदान पर अपना पहला टेस्ट मैच खेला इंदरा कांथी के नितुत वाली कॉंग्रिस सरकार की सलापर भारत के राश्टरपती फक्रोदीन अली एहमद ने 1975 को देश में आपात का लगाने की घोशना की थी भारत ने 1983 वेस्ट इंडीस को 43 रनों से हडा कर पहली बार क्रिकेट विश्वकप का किताब अपने नाम किया उत्रप्रदेश सरकार ने 2008 में मकानवा फ्लैट की रजिश्ट्री सस्ती कर उस पर लगने वाला स्टाम सुल्क 8 प्रतीशत से घटा कर पांच प्रतीशत कर दिया श्रीकांती 2017 में उस्ट्रेलिया ओपन सूपर सीरीज का खिताब जीता, महिला भारती शुतंदा सिनानी एवं राजनतग्य सूचेता कृपलानी का जन 1908 में हुआ, बॉलिवर्ट फिल्म संगीत निर्देशक मदन मोहन का जन 1924 में हुआ, भारत के आटवे प्रधान मंत्र विश्वनात प्रताब सिंग का जन्म 1931 में हुआ, भारत के प्रसद्र हास अभिनेता सतीस्ता का जन्म 1961 में हुआ, भारत के राश्रवादी नेता एवं सुतंदा संग्राम सिनानी स्वामी सहजा नंसरस्वती का निधन 1950 में हुआ, बार्ध कर में आज अम बात करेंगे एक विशेश नमबर के बारे में सोसल मीडिया पर कहीं सूचनाय वारल होती है लेकिन सभी सच हो यह ज़रूरी नहीं है इसी कड़ी में आजम बात करेंगे एक विशेश नमबर के बारे में दरसल PIV ने अपने टूइट में लिखा है कि एक दावा किया गया है कि NIA ने आतंकी मु पर काम कर रहा है जो यूजर्स को ग्रूप और इंडिवीजवल चैट में पिन मैसेज के लिए टाइम सेट करने के सुधादे का यानि आप पिन मैसेज के लिए समय सीमा चन पाएंगे कि ये कब तक पिन रहेगा इस अपडेट की जानकारी वार्टसेप के डेवलप्मेंट पर नजर बनाए रखने वाली वेफसाइट डबलुए बीटा इंफो ने शेयर की है नए फीचर के तहत कंपनी यूजर्स को मैसेज को पीन करने के लिए तीन तरह के आपशन देगी जिसमें यूजर्स मैसेज को 24 गंटे 7 दन या 30 दिनों के लिए पिन कर सकते हैं फिलाल य बिजली के बिल से परिशान है तो आपके लिए अच्छी खबर है बता दी कि सरकार की ओर से एक ठोस्त कदम उठाया गया है जिसकी मदद से आप बिजली बिल को 20 फीजदी कम कर सकते हैं दरसल सरकार की ओर से जल्द ही नया पावर टेरिफ लॉंच किया जाएगा जिसके अं सिस्टम सुरुआत में सर्फ इंडस्ट्रियल और कमर्सियल यूनिट पर लागू होगा उसके बाद इसे क्रिशिच छेतर छोड़कर बाकी छेतरों पर भी लागू कर दिया जाएगा मिली जानकारी के नुसार इस नया सिस्टम को अगले साल यानि की वर्ज 2024 के अप्रेल मह किया गया है जिसके तहत अब करमचारी आधार एनेबल्ड बायोमेट्रिक प्रनाली के जरीए अपनी अटेंडन्स दर्ज करेंगे आपकी जानकारी के लिए बता देगी कार्मिक मंतराली के द्वरा जारी एक आदेश में कहा गया है कि आधार एनेबल्ड बायोमेट्रिक अ और करमचारियों की और से लाप्रवाही सिथिलता इसको गंभीरता से लेते वे यह फैसला लिया गया है कि मंत्राले विवाग संगठन यह सुनुशित करेंगे कि वहां तैनात करमचारी और कारयाले से जल्दी चाने को गंभीरता से लिया जाना चाहिए और नियमों के तहत इनके खिलाफ कारवाई शुरू की जाने चाहिए दिव्यां करमचारियों के समन्द में M.D.O. कम उचाई पढ़िया उनके डस्क पर आसानी से पहुंचने योगे मुसीनों को पलब्ध कराने की उचेत्विवस्था करेंगे पूचे का स्वाल का आप लोगों में से बहुत लोगन प्रजाब हमें मारे कमण सक्षिन बॉक्स में लिख कर दिया है जिनोंगे मदरा पूचे का सवाल का जवाब दिया है इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है आपके छेतर के जलस्तर में इस भीशन गर्मी के बीच कमी आई है या नहीं आप अपने जवाब हमें आपके जलस्तर में लिकर जरूर बताएं आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम कबड़ों के साथ बरे रहने के लिए देखते रहें बिहारी न्यूस और साथ ही अगर आप यूटूब से देखरें चानल को सब्सक्राइब करें और अगर आप से देखरें तो पेस्ट को फॉलो करना ना भूले धनेवाद